नमस्कार दोस्तों, Gk das ka dam series में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की सीरीज को शुरू करने से पहले, इससे पहले वाली वीडियो पे अमित जी का एक कमेंट है कि chauri chaura की घटना 5 फरवरी 1922 को हुई थी। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि chauri chaura की घटना के बारे में एनसीईआरटी में केवल इतना उल्लेख है कि ये घटना फरवरी 1922 में हुई थी। इसके अलावा 12 तक की एनसीईआरटी में कोई उल्लेख इसकी डेट के बारे में नहीं है। अलग-अलग किताबों में कहीं 4 फरवरी कहीं 5 फरवरी है, लेकिन अभी इससे पहले 100 वर्ष पूरे होने पे, chauri chaura की घटना के 100 वर्ष पूरे होने पे 4 फरवरी 2021 को गोरखपुर में chauri chaura महोत्सव मनाया गया। ठीक है, दूसरी बात यह कि chauri chaura घटना के बाद जो अदालती कार्रवाई हुई थी उसमें 4 फरवरी का ही डेट अंकित है और chauri chaura स्मारक पर भी 4 फरवरी का ही डेट अंकित है। तो इस प्रकार हम 4 फरवरी 1922 की डेट को ही सर्वमान्य मानेंगे। ठीक है, अब आते हैं हम अपने प्रश्नों पर, एक एक प्रश्नों को हल करेंगे। पहले आप भी प्रश्नों को देख लीजिएगा, अब अपने तरीके से हल करने की कोशिश कीजिए, जैसे ये लगे कि एक टेस्ट जैसा है, फिर उसके बाद मैं इसका मिलान कर दूंगा। पहले प्रश्न में 4 पुस्तक दिए गए हैं, उसके लेखक का नाम दिया गया है और आप भी उसका मिलान कीजिए, फिर इसके बाद मैं कर रहा हूँ। पहला है पुस्तक राजतरंगिणी, दूसरा चचनामा, तीसरा अष्टाध्यायी, चौथा गार्गी संहिता। हम बात करें राजतरंगिणी की, तो राजतरंगिणी जो है यह एक प्रकार का किताब है जिससे हमें कश्मीर के इतिहास का पता चलता है। ठीक है, इससे क्या पता चलता है, कश्मीर के इतिहास का पता चलता है। तो राजतरंगिणी लिखा गया है किसके द्वारा, कल्हण के द्वारा। ठीक है, राजतरंगिणी जो है ये कल्हण के द्वारा लिखा गया है। चचनामा, चचनामा में अरबों ने सिंध को किस प्रकार जीता उसका उल्लेख है, ये लिखा गया अली अहमद के द्वारा। ठीक है, चचनामा किसके द्वारा लिखा गया, अली अहमद के द्वारा। बात करें अष्टाध्यायी की, तो अष्टाध्यायी जो है ये व्याकरण की प्रथम पुस्तक है। ठीक है, अष्टाध्यायी व्याकरण की प्रथम पुस्तक है और इसको लिखा गया है पाणिनि के द्वारा। ठीक है, ये लिखा गया है पाणिनि के द्वारा। और गार्गी संहिता, ठीक है, यह एक ज्योतिष ग्रंथ है, इसको कात्यायन के द्वारा लिखा गया है। इस प्रकार आपने चारों विकल्पों को भी देख लिया। अगले प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न है कि sindhu sabhyata के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। ठीक है, पहला है कि sindhu sabhyata की खोज राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी, ये बात आपकी क्या है, ये सही है। ठीक है, sindhu sabhyata की जो खोज है राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी, ये बात आपकी सही है, क्योंकि sindhu sabhyata के बारे में और जाने तो ये 2400 ईसा पूर्व से पहले से शुरू हुई और 1700 ईसा पूर्व तक ये चली थी। उसके बाद ये विलुप्त हो गई, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं कि क्या हुआ था।
कुछ कयाफ लगाए जाते, बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, लेकिन अगर इसकी टाइम पीरियड देखें sindhu sabhyata की तो चौबीस सौ ईसा पूर्व से लेकर सत्रह सौ ईसा पूर्व तक है। लोथल एवं सुत कोतदा sindhu sabhyata के बंदरगाह थे, ये भी ऑप्शन आपका सही है। जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों के साथ कालीबंगन से प्राप्त हुए हैं, ये भी आपका सही है। यहाँ तीनों ऑप्शन सही हैं। चौथे ऑप्शन को हम लोग देखते हैं। चौथा ऑप्शन है sindhu sabhyata पितृसत्तात्मक थी, ठीक है, ये बात आपका क्या है, ये गलत है, क्योंकि ज़्यादातर मूर्तियाँ जितनी मिली हैं वो महिलाओं की मिली हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते थे ये पितृसत्तात्मक ना होके ये क्या है, मातृसत्तात्मक यहाँ की सभ्यता थी, ठीक है। ये पितृसत्तात्मक ना होके मातृसत्तात्मक है और sindhu sabhyata कहा जाती है एक कांस्ययुगीन सभ्यता है, ठीक है। अगले प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है। देखो मैंने ज़्यादातर ऐसे क्वेश्चन रखे जिससे ऐसा ना लगे कि आप एक क्वेश्चन पढ़ने के बाद केवल एक ही प्रश्न के बारे में जानकारी इकट्ठा कर रहे हैं। तो विकल्प को इस तरह के इस प्रकार से रखा हूँ जिससे तीन से चार क्वेश्चन एक ही प्रश्न से हल हो जाए और कम समय में धीरे धीरे ये सीरीज ऐसे चलती जाए, आपका आपके पास मतलब एक इतना मटेरियल हो जाए कि आप एग्जाम को आराम से क्वालिफाई कर सकें। तो पहला है भारतीय संविधान में संघवाद कनाडा से लिया गया, ठीक है, ये बात बिल्कुल सही है क्योंकि हम लोग अब पढ़ते ही आ रहे हैं कि जो संघवाद है ये कनाडा से ही लिया गया है, ठीक है। दल बदल विरोधी कानून संबंधी प्रावधान दसवीं अनुसूची में वर्णित है, ठीक है। अभी दल बदल विरोधी कानून में जो है कि दो बटा तीन, अगर आपकी पार्टी से दो बटा तीन सदस्य अलग होते हैं तो दल बदल दल बदल विरोध जो कानून है इसका असर नहीं पड़ेगा। तो उसी को कर उसी के आधार पे महाराष्ट्र में भाजपा ने फिर से राजनीति में एंट्री की। तो हम देखेंगे दल बदल विरोधी कानून संबंधी प्रावधान दसवीं अनुसूची में वर्णित है, ये सही है। और दल बदल विरोधी कानून की यदि हम बात करें तो यह बावनवें संविधान संशोधन, ठीक है, बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा, बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा इसको जोड़ा गया, जिससे कि किसी भी दल से यदि कोई सदस्य दूसरे दल में जाने की कोशिश करता है उसकी सदस्यता रद्द हो जाए। फिर इसमें संशोधन भी हुआ, दो बटा तीन तक कर दिया गया, लेकिन अभी महाराष्ट्र में क्या हुआ, दो बटा तीन को भी पार करके दूसरी सरकार बना दी गई, ठीक है। संविधान में प्रथम बार संशोधन उन्नीस सौ बावन में किया गया, ये भी बात आपकी सही है, प्रथम बार संशोधन उन्नीस सौ बावन में किया गया और नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। दल बदल विरोधी कानून जब जो बना तो दसवीं अनुसूची जोड़ी गई और जब पहला संविधान संशोधन हुआ था उसमें नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। अगर बात करें ग्यारहवीं अनुसूची की तो ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे जब हुआ था तो पंचायती राज संबंधी प्रावधानों को जोड़ा गया था, वो ग्यारहवीं अनुसूची थी। और बारहवीं अनुसूची जो जोड़ी गई चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ तिरानवे में जोड़ा गया। ये नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद से संबंधित प्रावधानों के लिए जोड़ा गया था। अगला है कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन 9 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। ये ऑप्शन आपका गलत है, क्योंकि संविधान सभा का जो प्रथम अधिवेशन था 9 दिसंबर को तो हुआ था, लेकिन यह उन्नीस सौ सैंतालीस नहीं उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था। ठीक है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष इसी दिन बनाया गया था। फिर उसके बाद दिन आता है 11 दिसंबर का। 11 दिसंबर को राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष बना दिया जाता है। अगर पूछे संविधान सभा में कुल कितने अधिवेशन हुए थे, तो कुल 11 अधिवेशन हुए थे। अगले प्रश्न में हम लोग चलते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? ठीक है, यहाँ पे आपको चार शहर दिए गए हैं और उसके बाद चार ऐसी निर्माण कार्य करने वाली कंपनियां दी गई हैं कि कहाँ पे हैं। कृत्रिम अंग निर्माण करने वाली जो कंपनियों कहाँ पे है ये पूछा गया है। दूसरा, कांच उद्योग कहाँ पे होता है, परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ लगा है, ठीक है, और डीजल लोकोमोटिव कहाँ पे है। तो कृत्रिम अंग निर्माण जो है आपका कानपुर में है। पहला विकल्प आपका क्या है, एकदम सही है। ठीक, कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर में ये आपका सही है। दूसरा, कांच उद्योग फिरोजाबाद में, यहाँ पे चूड़ियाँ बनाई जाती हैं, ये भी आपका सही है। परमाणु विद्युत संयंत्र मथुरा में ना होकर ये कहाँ है आपका, नरौरा में। ठीक है, मथुरा में नहीं है ये, नरौरा में, यही आपका गलत है। और डीजल लोकोमोटिव वाराणसी में है, ये आपका सही है। तो आपसे पूछा जाए कृत्रिम अंग निर्माण कानपुर, कांच उद्योग फिरोजाबाद, परमाणु विद्युत संयंत्र आपका नरौरा में, डीजल लोकोमोटिव आपका बनारस में है। हम अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प असंगत है? आपके एग्जाम में आम से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं, इसलिए जो ज़्यादा पूछे जाते हैं वैसे प्रश्नों को मैं एक साथ रख दिया हूँ। जैसे दशहरी आम की बात करें तो ये मलिहाबाद लखनऊ में ये पाया जाता है। ठीक है, दशहरी आम की बात करें मलिहाबाद और लखनऊ में, ये विकल्प आपका सही है। दूसरा, चौसा आम की बात करें तो चौसा हरदोई में, ठीक है, पाया जाता है। अल्फांसो आम की बात करें तो ये कर्नाटक में नहीं है, महाराष्ट्र में पाया जाता है। ठीक है, अल्फांसो महाराष्ट्र की बात है। और हिमसागर आम पश्चिम बंगाल में और लंगड़ा आम बनारस में। ये सबके सब विकल्प, ये सबके सब आम अलग अलग एग्जाम में अलग अलग तरीके से पूछे गए हैं। ठीक है, इसलिए आप इनको कम से कम याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको प्रश्न जरूर मिलेंगे। तो अल्फांसो वाला जो है ये कर्नाटक में ना होकर ये कहाँ है, महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में ये अल्फांसो आम पाया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखें कि मानव पूंजी निवेश किसके द्वारा किया जाता है। मानव पूंजी निवेश मतलब मानव को एक पूंजी के रूप में यदि आपको रखना है तो उसको सबसे पहले शिक्षित करना होगा, ठीक है। उसको प्रशिक्षण देने होंगे छोटे छोटे किसी भी काम से संबंधित, जिससे उस काम को अच्छी दक्षता के साथ कर पाए। उसकी चिकित्सीय देख रेख भी करनी होगी, तभी वह एक अच्छी पूंजी के रूप में आपके सामने होगा, ठीक है। तो इस प्रकार सभी तीनों क्या हैं, विकल्प सही हैं, ठीक है। सभी तीनों विकल्प आपके सही हो जाते हैं कि एक शिक्षित, प्रशिक्षित और जिसका स्वास्थ्य अच्छा हो वही मानव एक मानव पूंजी के रूप में हमारे लिए होगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि निम्न निम्न का मिलान कीजिए, ठीक है। brahmo samaj, ramakrishna mission, arya samaj और satyashodhak samaj. अगर हम brahmo samaj की बात करें तो brahmo samaj शुरू किया गया था राजा राम मोहन राय के द्वारा, ठीक है। brahmo samaj किसके द्वारा शुरू किया गया? राजा राम मोहन राय के द्वारा। ramakrishna mission की अगर हम बात करें तो ramakrishna mission स्वामी विवेकानंद के द्वारा शुरू किया गया था। arya samaj की बात करें स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा शुरू किया गया था। और satyashodhak samaj की बात करें तो ये शुरू किया गया था ज्योति राव फूले के द्वारा, ठीक है। ज्योति राव फूले के द्वारा ये शुरू किया गया था satyashodhak samaj. तो इस प्रकार आप इस प्रश्न से चार प्रश्नों को देखा, चारों का आपने मिलान कर लिया है और आप चार प्रश्न के बारे में जानकारी इकट्ठा कर लिए। तो इस प्रकार के प्रश्न जैसे जैसे आप करते जाएंगे धीरे धीरे आपका ज्ञान बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो brahmo samaj के बारे में क्या है? brahmo samaj राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा को ख़त्म करने के लिए अठारह सौ उनतीस में अथक प्रयास किया और अठारह सौ उनतीस में जाके सती प्रथा लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा ये समाप्त कर दिया जाता है। ramakrishna mission स्वामी विवेकानंद, arya samaj स्वामी दयानंद सरस्वती और satyashodhak samaj ज्योतिराव फूले के द्वारा शुरू किया गया था। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि भारत के शासन करने के लिए दिए गए शासकों का काल क्रम अनुसार सही क्रम क्या है। इसमें चार शासकों के नाम दिए गए हैं, पूछा गया ये किस प्रकार शासन किए, मतलब इनका क्रम क्या था, पहले कौन आया बाद में कौन आया। तो सबसे पहले बात करते हैं इल्तुतमिश की। तो ये सल्तनत काल का शासक है और वो भी गुलाम वंश। सबसे पहले सल्तनत काल में गुलाम वंश शुरू हुआ था, तो ये गुलाम वंश से संबंधित तो सबसे पहले कौन आया होगा? इल्तुतमिश, मतलब सबसे पहले चौथा वाला आया। अलाउद्दीन खिलजी, ये भी सल्तनत काल से संबंधित खिलजी वंश का, क्योंकि अकबर और शेरशाह सूरी के देखिए मुगल वंश है तो ये इसके बाद ही आएंगे, तो दूसरे नंबर पे आपका हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है। चार तीन। अकबर और शेरशाह सूरी की बात करें तो शेरशाह सूरी जो है वो अकबर के पिता के समय था, ठीक है। शेरशाह सूरी जो था हुमायूं के समय का था, तो शेरशाह सूरी पहले आएगा, चार तीन एक, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, अकबर, अकबर सबसे ज़्यादा बाद में आएगा, ये हो जाएगा हमारा पहले चौथा होगा, फिर तीसरा, फिर एक पहला, फिर दूसरा ऑप्शन, मतलब चार तीन एक दो वाला हमारा सही हो जाएगा, मतलब बी ऑप्शन हमारा सही होगा। पहले इल्तुतमिश, फिर अलाउद्दीन खिलजी, फिर शेरशाह सूरी, फिर अकबर। ठीक है, क्योंकि शेरशाह सूरी जो है वो अकबर के पिता मतलब हुमायूं के शासन के के साथ युद्ध लड़ा था, उनके शासनकाल में था, और अकबर उसके बाद आते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? ठीक है, कौन सा इसमें जोड़ा सही नहीं है? दो सौ इकसठ बी सी मतलब बिफोर क्राइस्ट कलिंग का युद्ध हुआ था। ठीक है, ये युद्ध अशोक ने लड़ा था, कलिंग का युद्ध, जिसके बाद उनका हृदय परिवर्तन हुआ, उन्होंने लड़ाई छोड़ दी और बौद्ध धर्म का ज्ञान लिया। ठीक है, अठहत्तर एडी में शक संवत की शुरुआत की गई, ये भी आपका सही है। ठीक है, अठहत्तर एडी में शक संवत शुरू की। छः सौ बाईस ईस्वी में मुगल युग, मुस्लिम युग की शुरुआत हुई, ये भी आपका सही है। Aurangzeb की मृत्यु सत्रह सौ नौ में हुई थी, ये ऑप्शन आपका गलत है। यहाँ सत्रह सौ नौ ना होकर सत्रह सौ सात में ही Aurangzeb की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, इसलिए चौथा ऑप्शन आपका गलत है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि राजस्थान में खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो राजस्थान में जो खेतड़ी है वो तांबा के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार आज हम लोगों ने फिर से दस प्रश्नों को देखा और इन दस प्रश्नों के माध्यम से हमने कोशिश की ज्योग्राफी, हिस्ट्री और धीरे धीरे और भी विषय हैं, पॉलिटी है, साइंस के, सभी के प्रश्न इसमें सम्मिलित रहें, जिससे आप जो भी पढ़ रहे हैं उसका टेस्ट बराबर आपका होता रहे। तो आपसे निवेदन है कि आप इस सीरीज से जुड़े, दूसरों को भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। हम कल मिलते हैं एक नई सीरीज के साथ। धन्यवाद।